नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मूंगफली तो सभी खाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि मूंगफली का जो पौधा होता है, जो इसके पत्ते होते हैं, इसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, शायद आप लोग नहीं जानते होंगे। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में इसके जो मूंगफली के पौधे होते हैं, इसके पत्ते होते हैं, इसकी टहनी होती है और कच्ची मूंगफली जो होती है, उन सभी के फ़ायदे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपने वीडियो को पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे भी ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों आज मैं अपने खेत पर आया था तो मैंने सोचा चलो आज मूंगफली के जो पौधा है उसके फ़ायदे बता देता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं ये मूंगफली का पौधा है और ये इसके पत्ते हैं, थोड़े गोल होते हैं, लंबे होते हैं। और दोस्तों आज मैं आपको इसका मूंगफली कैसे लगी होती है अंदर ज़मीन में वो भी दिखाने वाला हूँ। शायद जो शहर में रहते हैं लोग वो नहीं इन चीज़ों को देख पाते हैं, तो आप इस चीज़ को भी देख पाएंगे इस वीडियो में। दोस्तों पहले तो बता देता हूँ कि इसका इस्तेमाल बहुत सारे रोगों में, रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है। जैसे कि अगर आपको बवासीर की दिक्कत है, ठीक है, तो उसमें क्या करना है कि आपने इसके पत्तों को तोड़ लेना है और इसे पीस लेना है और दो चम्मच इसका रस लेना है आपने सुबह खाली पेट। ऐसा अगर आप लगातार 15 से 20 दिन तक करते हो तो आपको बवासीर में बहुत ही आराम मिलेगा। जैसा कि मैंने कहा था आपको कि मैं आपको मूंगफली दिखाऊंगा कैसे लगी होती है ज़मीन में अंदर। ये देखिए इस प्रकार से ज़मीन के अंदर जाती है और मैं इसको उखाड़ के दिखाऊंगा, इसके अंदर भी मूंगफली होगी ज़रूर। तो खींच के दिखाता हूँ मैं आपको। तो जैसे आप देख रहे हैं इसकी जड़ जो होती है छोटी सी ऊपर से कीले जैसी निकलती है, कील जैसी, और ये ज़मीन में घुस जाती है और अंदर जाके ये मूंगफली बन जाती है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये देखिए इसमें मूंगफली निकलेगी। ये देखिए दोस्तों मूंगफली ऐसे ही लगी होती हैं सभी और ज़मीन के अंदर ये बनती हैं। तो चलिए अब और बात कर लेते हैं इसके फ़ायदों की। दोस्तों अगर पेट के संबंधी आपको बहुत सारे रोग हैं, जैसे कि पेट में कब्ज़ बनना, गैस बनना या पेट में अपच रहना, तो उसमें भी अगर इसको रस को पीते हो आप खाली पेट दो चम्मच, तो उसमें भी आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों अगर चेहरे पर कील मुहासे हैं, दाग धब्बे हैं, झुर्रियाँ हैं और आँखों के नीचे काले घेरे हैं, तो इसके रस में आप थोड़ी सी हल्दी मिला के आप चेहरे पर लगा सकते हैं, जिसमें आपको क्या होगा कि बहुत ही आपको कुछ ही दिनों में आपके दाग धब्बे और आंखों के काले घेरे हैं वो भी ठीक हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपको भूख कम लगती है तो आपने क्या करना है कि इस कच्ची मूंगफली के दाने होते हैं वो सुबह शाम सुबह खाली पेट खाते हो तो आपको भूख भी बहुत तेज़ी से लगनी शुरू हो जाएगी। दोस्तों और भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं।